नमस्कार, मैं CSC vle dhiraj verma और आप सभी देख सकते हैं हम डीजी लाइट के साइट पर हैं। और आप लोगों को बता दें, अगर आप नए CSC संचालक हैं तो आप लोगों के लिए खुशखबरी, नए पुराने सभी के लिए खुशखबरी। अगर आप digipay lite का आपको आईडी मिला है तो आप लोगों को इस साइट के ज़रिए बहुत आसानी तरीके से पैसा निकासी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, मिनी एटीएम का सुविधा पा सकते हैं, वो भी बहुत आसानी तरीके से। हम देखते हैं अपने साइड में क्या है, इसके बारे में डिटेल जानकारी हम लोग देखते हैं। जैसे कि देख सकते हैं हम अभी लॉगिन कर रहे हैं। आज हम इसका इस्तेमाल किए, बहुत ही बहुत इजी तरीके से इस्तेमाल किए, बहुत ही आसान है। और आप लोगों को सबसे पहले digipay lite आप लोगों को ऐप डाउनलोड करना होगा प्ले स्टोर से, यहाँ पर देख सकते हैं एंड्रॉयड में। और इसमें आप लोगों को गाइडलाइन ये है कि आप लोगों को ई के वाई सी शुरू करने से पहले महत्वपूर्ण जानकारी, अगर आप इस digipay lite use करना चाहते हैं इससे पहले आप लोगों को एक महत्वपूर्ण जानकारी दिया गया है, जो ई के वाई सी के लिए पैन कार्ड, आधार कार्ड, पंजीकृत मोबाइल नंबर, मेल आईडी के साथ तैयार रहें। ई के वाई सी के समय डिवाइस का लोकेशन ऑन रखें। ये हम जैसे ही digipay lite खोल रहे हैं वेब में, आप लोगों को बता दें digipay lite जो है दो वर्जन में है। आप अपने लैपटॉप में खोल सकते हैं, वो भी किसी भी तरह का सॉफ्टवेयर की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आप वेब में सर्च करना है digipay lite और इसके ज़रिए आप सभी लॉगिन कर सकते हैं। लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। और आप सभी दूसरा ऑप्शन है कि आप अपने एंड्रॉयड मोबाइल में लॉगिन कर सकते हैं बहुत आसानी तरीके से। इसके लिए आपको सबसे पहले प्ले स्टोर में digipay lite डाउनलोड करना होगा। उन लोगों के लिए है जिनका आईडी पासवर्ड मेल में आ चुका है, उन लोग इस्तेमाल कर सकते हैं digipay lite। उसका लिंक ग्रुप में आया हुआ था। अगर आप अभी तक आप लोगों को digipay lite का के लिए आवेदन नहीं दिए हैं तो आप अपने डी डीएम से संपर्क करें और उसके ज़रिए आप digipay lite के लिए आवेदन दे सकते हैं। और आप लोगों को कुछ ही दिनों में digipay lite का आईडी पासवर्ड मिल जाएगा, जिसके ज़रिए आप सभी बहुत ही आसानी तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। आप लोगों को बता दें, डीजी पे जो हमारे CSC में चल रहा था उससे कुछ बेहतर फीडबैक है, क्योंकि मैं इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ लगभग दो दिनों से और बहुत ही आसानी तरीके से आप लोगों को डीजी पे में देखने का दिक्कत होता था, लेकिन इसमें बहुत ही क्लीन आप देख सकते हैं और बहुत ईजी है, बहुत अच्छा लगा। मैं थर्ड पार्टी भी एक एप्लीकेशन यूज करता था क्योंकि डीजी पे में थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा था तो, लेकिन अब CSC VLE के लिए बहुत ही खुशखबरी है कि आप सभी इसका इस्तेमाल करें, बहुत ही आसान है। और आप लोगों को बता दें, आप लोगों का हेल्प डेस्क नंबर दिया गया है, जिसके ज़रिए आप सभी बहुत आसानी तरीके से किसी भी तरह का प्रॉब्लम होता है तो आप बात भी कर सकते हैं इस नंबर पे। इसका समय है दस साढ़े दस बजे से साढ़े सात बजे तक। किसी भी तरह का समस्या है तो। और इसमें आप लोगों को बहुत ही पॉपअप के ज़रिए भी तुरंत क्वेश्चन कर सकते हैं। इसमें आप लोगों का चैटिंग का भी ऑप्शन दिया है और उसके ज़रिए आप सभी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं हेल्प का सपोर्ट दिया हुआ है। इसमें क्या क्या आप लोगों को ऑप्शन मिलने वाला है और किस तरह इस्तेमाल करेंगे, इसके डिटेल हम जानकारी बताएंगे आप लोगों को। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर हेल्प लिखा हुआ है। अगर किसी भी तरह का दिक्कत है आपको, ये ई पी एस में है, डी एम डी एम टी में है, एम ए टी एम में है, मोबाइल ए टी एम जो आप एम ए टी एम जैसे इस्तेमाल करते हैं लैपटॉप या मोबाइल में, या wallet related, insurance, device related, training, ये सब सारी जानकारी आप अपने इस साइट में खुद जान सकते हैं वीडियो के ज़रिए। और यहाँ पर लाइव चैट भी कर सकते हैं, अगर किसी तरह की क्वेरी हो तो यहाँ पर लाइव चैट कर सकते हैं यहाँ से, और लाइव चैट में आप लोगों को आंसर मिल जाएगा। कोई दिक्कत हो तो इसके ज़रिए आप सभी ट्रेनिंग ले सकते हैं, क्या किस तरह की सुविधाएं हैं देख सकते हैं। जैसे ए पी एस के बारे में हम देखते हैं तो इसमें आप लोगों को बताया जाएगा किस तरह आप इस साइट के ज़रिए निकासी करना है, सारा डिटेल आप लोगों को मिल जाएगा। और आप लोगों को जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, सबसे पहले आप लोगों को डैशबोर्ड खुलेगा। डैशबोर्ड में देख सकते हैं कि आप कितने बार डीएमटी किए हुए हैं, कितने एम ए टी एम से कितना निकाले हैं। आप लोगों को कमीशन दूसरे दिन आप लोगों को दिखने देखने को मिलेगा। ए पी एस टुडे सारा कुछ देखने को मिलेगा, बहुत ही अच्छा है। यहाँ पर सबसे पहले अगर पैसा निकासी करना चाहते हैं तो आप लोगों को सबसे पहले यहाँ सर्विस पर क्लिक करना होगा। और आप लोग सर्विस में क्लिक करते हैं तो आप लोगों को यहाँ पर दो ऑप्शन आता है, money transfer और ये ई पी एस का। आप लोगों को ए पी एस में क्लिक करना है। अब जैसे ही क्लिक करते हैं तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर cash withdraw, balance inquiry, mini statement. आप लोगों को सबसे पहले यहाँ पर नंबर डालना होगा। यहाँ पर नंबर डालने के बाद आप लोगों को आधार नंबर डालना होगा। आधार नंबर डालने के बाद अगर आप ये सब बैंकों में से है तो आप अपना स्टेट बैंक है तो स्टेट बैंक डालें, तो केनरा है तो केनरा डालें, या फिर अदर करके सेलेक्ट करें। जैसे कि हमारा नियर ब्रांच पंजाब का है तो यहाँ पर पंजाब हम सर्च करते हैं। जैसे देख सकते हैं पंजाब आ गया। फिर आप लोगों को जिस अमाउंट आप निकालना चाहते हैं उस अमाउंट को यहाँ पर अदर करके क्लिक करना है, या फिर आप एक हज़ार पाँच सौ दो दो हज़ार पाँच हज़ार निकालना चाहते थे तो यहाँ पर सेलेक्ट ऑप्शन दिख ही रहा है। लेकिन आप कोई दूसरा अमाउंट सेलेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर अदर करके क्लिक करना होगा। इसके बाद अमाउंट डालना होगा। अमाउंट डालने के बाद आपको यहाँ पर कैप्चर करना होगा।
इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर रिकमेंड किया गया है कि आपको 40 परसेंट जब तक इससे अधिक नहीं होता है तब तक आप लोगों को कैप्चर करते रहना है। किसी भी पार्टी का डीजी पे में क्या दिक्कत था कि किन्हीं पार्टी का सही से फिंगर काम नहीं किया था तो हर बार कैंसिल हो जाता था, हर बार Aadhaar number, mobile number, bank select करना होता था, अमाउंट कितना निकाल रहे हैं वो डालना होता था। लेकिन ये प्रॉब्लम अब सॉल्व हो गया है डीजी पे लाइट के द्वारा। आप लोगों को यहीं पर आप लोग देखना है कि कितना परसेंट चालीस परसेंट से ऊपर है, तभी आप लोग को सबमिट करना है। सबमिट करते हैं तो आपका full process हो जाएगा। आप लोगों को जानकारी रखना है कि जब तक आप लोग को चालीस परसेंट से कम हो तब तक दोबारा आप लोगों को कैप्चर करते रहना है। और यहाँ पर एक देखने वाली बात यह है कि यहाँ पर देख सकते हैं डिवाइस करके आ रहा है। डिवाइस में आप लोगों को जो डिवाइस यूज़ कर रहे हैं फिंगर के लिए उसको सेलेक्ट करना होता है, तभी आप लोगों का फिंगर सक्सेसफुली सबमिट लिया जाएगा। आप लोगों को ध्यान रखना है कुछ पॉइंटों को, फिर मैं रिव्यू करके आप लोगों को बता देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर आप लोग को मोबाइल नंबर डालना है, आधार नंबर डालना है, फिर आप लोगों को सेलेक्ट करना बैंक। जैसे कि यहाँ पर ऑर्डर किए और यहाँ पर मैंने पंजाब का डाला हुआ था, मैं जो कहीं बैंक ऑफ इंडिया का डालना है तो यहाँ पर मैंने हटा लिया, फिर बैंक ऑफ इंडिया डाला तो देख सकते हैं बैंक ऑफ इंडिया आ गया। और हमको कहीं पाँच हज़ार दस हज़ार निकालना है तो आप लोगों को यहाँ पर अदर अमाउंट पर क्लिक करना है। अदर यहाँ पर अमाउंट से दस हज़ार हम क्लिक कर दिए। फिर आप लोगों को दूसरा ऑप्शन यहाँ पर सबमिट नहीं करना है। आप लोगों को सबमिट करने से पहले यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर यहाँ मंत्रा डिवाइस दिख रहा है, वहाँ पर इसके साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा कि आप कौन सा डिवाइस लगा के रखे हैं फिंगरप्रिंट के लिए। तो आप लोग यहाँ देख सकते हैं मन मॉर्फो है, स्ट्रैक टेक है और भी बहुत सारा है। तो आप जैसे हमारा मॉर्फो है तो मॉर्फो पे क्लिक करेंगे और आप लोगों को ध्यान देना है कि यहाँ पर रिकमेंडेड फिंगर आप लोगों को 40 परसेंट से अधिक होता है तभी आप लोग सबमिट करें। सबमिट आप लोगों को यहाँ पर करना होगा, तभी आप लोग का पैसा निकासी या मिनी स्टेटमेंट है वो कर सकते हैं बहुत आसानी तरीके से। और यहाँ पर देख सकते हैं सेंड मनी पर जाना है। अगर आप किसी थर्ड पार्टी को भेजना चाहते हैं मोबाइल नंबर के ज़रिए तो आप यहाँ से भेज सकते हैं बहुत आसानी तरीके से। और आप लोगों को जनरल रिपोर्ट में जनरल रिपोर्ट भी देख सकते हैं कि कितना निकासी हुआ, क्या रिपोर्ट देखना चाहते हैं। जैसे कि loan payment, repayment, loan repayment का ऑप्शन दिया है जो हमारा डीजी पे में नहीं दिया था, वो डीजी लाइट में बहुत ही बेहतर सुविधाएँ लेकर आई है और आप लोगों को काम आसान हो जाएगा। क्योंकि मैं लगभग दो दिनों से यूज कर रहा हूँ, क्योंकि दो तीन दिन ही हुआ है ये डीजी पे लाइट वेब में आने में। क्योंकि मैं पहले आप लोगों को पता ही होगा कि एक जनवरी से लेकर छब्बीस जनवरी तक दस परसेंट एक्स्ट्रा इंसेंटिव दिया जा रहा था डीजी पे लाइट में, इसका इस्तेमाल कर रहे थे। लेकिन मुझे पता नहीं था कि इस तरह की सर्विसेज लेकर के आएगी डी सी एस सी के द्वारा। बहुत ही अच्छी सर्विस है, जितना इसका तारीफ़ करें उतना कम है। इसमें देख सकते हैं और आप लोगों को ट्रांजैक्शन के ज़रिए आप सभी पता कर सकते हैं कि किसी का पैसा निकासी हुआ या नहीं हुआ। आप लोगों को एक चीज़ और देखने को मिलता है कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं वॉलेट टू, इसमें अगर किसी थर्ड पार्टी का निकालते हैं तो आप लोग लगता है कि निकासी हुआ या नहीं हुआ। इसको चेक करने के लिए यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो रिफ्रेश होकर के अपडेट हो जाता है, जिसके ज़रिए आप सभी पता कर सकते हैं कि हमारा किस जिस पार्टी का हम निकाल रहे हैं उसका निकल गया है या नहीं निकला। और इसके बाद अगर आप ट्रांजैक्शन रिपोर्ट के ज़रिए भी पूरी डिटेल्स जान सकते हैं किसी भी पार्टी का, जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर कि आप डीएमटी के डीएमटी के बारे में जानना चाहते हैं तो इसके बारे में जान सकते हैं, यूपीआई के बारे में जानना चाहते हैं तो आप इसका रिपोर्ट जान जान सकते हैं, कमीशन के बारे में जान सकते हैं। और यहाँ पर एक ऑप्शन ये एक और है जो कैश आउट, कैश आउट आप कितने बार कैश आउट कर चुके हैं इसके बारे में डिटेल जानकारी रिपोर्ट के ज़रिए आप सभी बहुत आसानी तरीके से जान सकते हैं। और अब एक जानकारी और जो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे हमारा वॉलेट में यहाँ पैसा आ जाता है तो अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र कैसे करें, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो सभी को जानकारी होना अनिवार्य है, क्योंकि ये नई साइड आया हुआ है, अभी तो सभी लोगों को दिक्कत हो रही है। इसलिए आप लोगों को यहाँ पर देख देख सकते हैं, यहाँ पर कैश आउट का ऑप्शन है। कैश आउट के ज़रिए आप सभी अपने वॉलेट में पैसा जोड़ सकते हैं। और यहाँ पर दो ऑप्शन मिलता है आप लोगों के लिए, आईएमपीएस और एनईएफटी। आप लोगों को पता ही होगा आईएमपीएस में तुरंत आप लोगों का पैसा चला जाता है आपके खाते में, जिसमें आप लोगों को चार्ज करता है। और एनईएफटी करते हैं तो आप लोगों को चार घंटे के अंदर जाता है। ये जानकारी आप लोगों को होना अनिवार्य है, अगर नहीं जानते हैं तो आप लोग जान लें। एमपीएस में तुरंत चला जाता है पैसा, इसके लिए चार्ज काटती है कोई भी कंपनी हो, CSC हो या थर्ड पार्टी का एप्लीकेशन अगर यूज किए हैं, या किसी बैंक का बीसी चला रहे हैं, या फिर CSC किसी भी तरह का चला रहे हैं, आप लोगों को पता है एमपीएस के लिए चार्ज देना पड़ता है। और एनईएफटी के लिए निःशुल्क है, जो आपको चार घंटे के अंदर जाती है। यहाँ पर ऐड अकाउंट भी कर सकते हैं, अगर आप चाहते हैं कि एक दो अकाउंट में ऐड करूँ तो यहाँ से ऐड कर सकते हैं बहुत आसानी तरीके से। और जैसे ही आप, आप सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करने के बाद आप लोगों को अगर किसी को पैसा भेजना है अपने अकाउंट में तो यहाँ पर सेलेक्ट जो दिख रहा है यहाँ पर क्लिक करना होता है। इसके बाद सारा डिटेल आ जाएगा और यहाँ पर आप लोगों को कितना अमाउंट भेजना है वो डालना होता है। फिर आप लोगों को प्रोसेस करने के बाद आपके अकाउंट में पैसा चला जाता है। इसके बाद भी अगर किसी तरह का डाउट हो तो आप हमें आप हमें कमेंट करके बताएं, हम आप लोगों के लिए फिर वीडियो लेकर आएंगे। ताकि तब तक के लिए धन्यवाद। हमारे चैनल पर बने रहने के लिए धन्यवाद। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। CSC vle Dhiraj Verma। धन्यवाद।